नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं Live Cities. दिल्ली में सरेंडर करने वाले Anant Singh को आखिरकार Lipi Singh ने हरा दिया है। आज साकेत कोर्ट में जो कानूनी प्रक्रिया चली, बहस हुई, उसमें Lipi Singh को बड़ी जीत मिली है। और इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग खबर ये कि दिल्ली में Anant Singh अब बिहार पुलिस की कस्टडी में हैं। कोर्ट ने उन्हें बिहार पुलिस की कस्टडी में दे दिया है और ये Lipi Singh की जिम्मेदारी है कि 26 अगस्त तक उन्हें बाहर की कोर्ट में पेश कर दें। समय दो बजे दोपहर तक निर्धारित किया गया है। तो इस प्रकार Anant Singh बिहार पुलिस की कस्टडी में चले गए हैं। Lipi Singh जैसा चाहती थी कि Anant Singh को वह अपनी कस्टडी में ले सकें, उन्होंने Anant Singh को दिल्ली में अपनी कस्टडी में प्राप्त कर लिया है। दिल्ली के साकेत कोर्ट में अर्चना बेनीवाल के कोर्ट में आज बहुत लंबी बहस चली। Anant Singh के वकील तो थे ही ज्ञानेंद्र मिश्रा और उनके साथ एस आलम, लेकिन बिहार सरकार की ओर से बहस करने के लिए बिहार ने दिल्ली में अपने सबसे बड़े वकील गोपाल सिंह को उतार दिया था, जो बिहार सरकार के लर्नेड स्टैंडिंग काउंसिल कहे जाते हैं। दिल्ली में जब कोई बड़ा मुकदमा होता है तभी गोपाल सिंह जाते हैं। तो इस मामले की महत्ता कितनी थी यह समझ सकते हैं कि कोर्ट में आज बिहार सरकार की ओर से गोपाल सिंह प्रेजेंट हुए बिहार सरकार के तर्कों को रखने के लिए। Lipi Singh कोर्ट में मौजूद थीं। इसके साथ तिहाड़ से Anant Singh को कोर्ट में लेकर आए थे सिया थाने के एएसआई राकेश कुमार और Kishan Pandey learned APP for the state Delhi के वकील भी थे, दिल्ली सरकार के वकील भी थे। Anant Singh की किसी मांग को दिल्ली की कोर्ट ने, अर्चना बेनीवाल के कोर्ट ने आज स्वीकार नहीं किया। पहले आदेश ये हुआ था कि बिहार की अदालत में Anant Singh को दिल्ली पुलिस की हिफाजत में पहुंचाया जाएगा, पर यह आदेश आज पलट गया, क्योंकि जो कानूनी प्रक्रिया है उस कानूनी प्रक्रिया के तहत दिल्ली में जो Anant Singh के खिलाफ barh थाने में मुकदमा है, उनकी आईओ है Lipi Singh, उनकी कस्टडी को मान लिया गया है और Anant Singh की गिरफ्तारी स्वीकार कर ली गई है। Anant Singh ने कई प्रेयर किए उनके वकील ने कोर्ट में, लेकिन कोई बात नहीं मानी गई। जैसे Anant Singh की ओर से यह दलील दी गई कि उन्हें दो सहयोगियों के साथ बिहार जाने दिया जाए, पर कोर्ट ने इस बात को नहीं कबूला, कहा कि इसकी कोई जरूरत नहीं है। वकील के साथ भी बिहार जाने की मांग कोर्ट ने नहीं स्वीकार की। Anant Singh ने अपने स्वास्थ्य कारणों का हवाला दिया था।
कोर्ट ने कहा है कि आप दवा रख सकते हैं। उन्होंने कुछ दवाइयाँ भी दिखाई Anant Singh ने कि वो कौन सी दवा खा रहे हैं, लेकिन इसके साथ ही यह भी कहा गया है कि जब उन्हें मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए हाजिर कराया जाए तो डॉक्टर को सारी दवाएं दिखाई जाएं और जो दवा खाएंगे वह पहले डॉक्टर से देख दिखाई जाएगी, तभी वे सेवन कर सकेंगे। तो इस तरीके से Anant Singh Lipi Singh की कस्टडी में दिल्ली में चले गए हैं। आज की रात यह बात संभावना है कि आज की रात उन्हें दिल्ली में ही रखा जाए। अब वे तिहाड़ जेल नहीं जाएंगे। अब ये Lipi Singh और बिहार पुलिस की इच्छा है कि उन्हें कहाँ रखा जाता है। इस बात की भी संभावना है कि उन्हें बिहार भवन में रखा जाए, हाँ बिहार निवास में। लेकिन दिल कोर्ट ने एक बात और कही है कि उनकी निगरानी, सुरक्षित निगरानी दिल्ली पुलिस, दिल्ली एयरपोर्ट पर सीआईएसएफ और पटना एयरपोर्ट पर सीआईएसएफ करेगी। हाँ, एक बात की इजाज़त कोर्ट ने दी है कि यदि Anant Singh के वकील को यह लग रहा है कि उनके मुवक्किल की जान को ट्रांजिट रिमांड की अवधि में खतरा है, मतलब दिल्ली से पटना ले जाने के रास्ते में खतरा है, तो वे इसके लिए दिल्ली पुलिस के कंसर्न डीसीपी से मुलाकात कर सकते हैं। और कंसर्न डीसीपी मतलब दिल्ली पुलिस के अधिकारी यदि चाहें, डीसीपी चाहें, तो इस संबंध में वे अपने स्वविवेक से कोई निर्णय कर सकते हैं। तो आज कोर्ट में जो कुछ हुआ उसमें Anant Singh की हार हुई है, Lipi Singh की जीत हुई है। Anant Singh अब बिहार पुलिस की कस्टडी में हैं, आज वे तिहाड़ में नहीं होंगे। Lipi Singh उन्हें अपने साथ रखेगी और 24-26 अगस्त को, मतलब सोमवार को, 26 अगस्त को दोपहर 2 बजे तक उन्हें बार की अदालत में पेश किया जाएगा। इसके बाद यह संभव है कि उसी दिन Lipi Singh, जो इस कांड के अनुसंधानक हैं, जो barh में दर्ज कांड है जिसमें Anant Singh के लदमा स्थित घर से ए के सैंतालीस और हैंड ग्रेनेड मिला था, और इस कारण यूएपीए का मामला लगाया गया है कि Lipi Singh उस तारीख को ही, मतलब 26 अगस्त को जब वह प्रेजेंट करें तो उनकी पुलिस कस्टडी की मांग करें। हालांकि नियम यह है कि पहले अभियुक्त को जुडिशियल कस्टडी में भेजा जाता है, जब वे जेल चले जाएंगे और जेल में निर्धारित घंटे व्यतीत कर लेंगे उसके बाद ही पुलिस, पुलिस कस्टडी की पूछताछ के लिए मांग कर सकती है। तो दिल्ली से अब Anant Singh को कल लाया जाएगा। इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग खबर यह है। आप देखते रहिए Live Cities को, और जो कोई अपडेट होगा आपको सबसे पहले Live Cities बताएगा। धन्यवाद। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा।